हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आपके अपने यूट्यूब चैनल JANI TALKS में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, Hp forest gaurd से संबंधित ये हमारी क्लास 33वीं रहेगी। इससे पहले की 32 क्लासेज आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं साइंस के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं, खासकर Hp forest gaurd के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे वर्गीकी का पितामह कहा जाता है? दोस्तों, ये जो प्रश्न है हम यह पादपों का जगत वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम कर रहे हैं। ये जो प्रश्न है सभी ये है पेड़ पौधों से संबंधित रहने वाले हैं। तो दोस्तों, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे वर्गीकी का पितामह कहा जाता है? तो दोस्तों, जो वर्गीकी होती है उसका जो पितामह है वो लीनियस को कहा जाता है, कैरोलस लीनियस को। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों, जो अरस्तु जो हैं इनको जूलॉजी के फादर भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक हैं। दोस्तों, जो द्विनाम पद्धति दी थी वो भी कैरोलस लीनियस ने दी थी, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों, जो थियोफ्रेस्टस हैं इनको बॉटनी का जनक कहा जाता है, यानी कि जो पादप विज्ञान है उसका जनक। अगला प्रश्न है, वर्गीकरण का प्राकृतिक सिस्टम किस वनस्पति विज्ञानी ने प्रस्तुत किया था? दोस्तों, जो वर्गीकरण का प्राकृतिक सिस्टम है वह स्वीडिश विज्ञानी ने प्रस्तुत किया था, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, यानी कि वो स्वीडन देश के रहने वाले थे। अगला प्रश्न है, पुष्पी पादपों को रखा गया है। तो दोस्तों, जो पुष्पी पादप होते हैं जिनमें फूल लगते हैं उनको फेनेरोगेम्स में रखा जाता है। इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, फेनेरोगेम्स। अगला जो प्रश्न है, अपुष्पी पादपों को रखा गया है। तो दोस्तों, जो अपुष्पी पादप होते हैं जिनमें फूल नहीं लगते हैं उनको क्रिप्टोगैम्स में रखा जाता है, तो इसका जो ऑप्शन ए है वो सही हो जाएगा। अगर दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों, अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करिए, उसका जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, वर्गीकरण की आधारीय इकाई है। तो दोस्तों, जो वर्गीकरण की आधारीय इकाई है वो होती है स्पीसीज, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, स्पीसीज। अगला प्रश्न है, हाइड्रोफाइट्स होते हैं। तो दोस्तों, जो हाइड्रोफाइट्स होते हैं वह जलीय पौधे को कहा जाता है, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, जलीय पौधे हाइड्रोफाइट्स कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, द्विनाम पद्धति का अभिप्राय है पौधों के नामों को दो शब्दों में लिखना जो बताते हैं। तो दोस्तों, वो जो द्विनाम पद्धति का अभिप्राय है पौधों के नामों को दो शब्दों में लिखना, तो वो बताते हैं उनके वंश और जाति के बारे में, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, वंश और जाति। अगला प्रश्न है, जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते हैं कहलाते हैं। तो दोस्तों, इसका जो ऑप्शन बी हो जाएगा वो हो जाएगा अनावृत बीजी। और दोस्तों, मैंने आपको पहले भी बताया, जिनमें पहले जो मैंने बताया वो फूलों के बारे में बताया। अब आप देख सकते हैं मैं जिन पर बीज बनते हैं उनको अनावृत बीजी और जिन पर बीज नहीं बनते हैं उनको आवृत बीजी कहा जाता है। जिन पर बीज बनते हैं उनको आवृत बीजी कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है, जीवाणु की खोज किसने की? तो दोस्तों जीवाणु जो है बैक्टीरिया, उसकी जो खोज थी वो एंटोवान ल्यूवेनहॉक ने करी थी। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, ल्यूवेनहॉक ने बैक्टीरिया की खोज करी थी। अगला प्रश्न है, जीवाणु से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा सही है? तो दोस्तों जो जीवाणु होते हैं ये विखंडन द्वारा गुणन कर सकते हैं। तो इसका सॉरी जो अधिकांश जीवाणु होते हैं वो विविध पोषी होते हैं, किंतु कुछ स्वपोषी भी होते हैं। मैंने ये है बारहवें क्वेश्चन का आंसर बता दिया था। जो जीवाणु होते हैं दोस्तों वह अधिकांश जो होते हैं वो विविध पोषी होते हैं, लेकिन उनमें से कुछ एक जीवाणु जो होते हैं वो स्वपोषी होते हैं। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, जीवाणुओं को पौधे माना गया है क्योंकि, तो दोस्तों जो जीवाणु हैं उनको पौधे माना गया है इसलिए क्योंकि उनमें जो दोस्तों कठोर कोशिका भित्ति होती है। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। जीवाणुओं को पौधे माना गया है क्योंकि इनमें कठोर कोशिका भित्ति होती है। अगला प्रश्न है, जीवाणुविक कोशिकाओं में नहीं होता है। तो दोस्तों जो जीवाणुविक कोशिकाएँ होती हैं उनमें सूत्रकणिका नहीं पाया जाता है। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। जीवाणुविक कोशिकाओं में सूत्रकणिका अनुपस्थित होता है। अगला जो प्रश्न है, जीवाणुओं की साधारण आकृति क्या होती है? तो दोस्तों जो जीवाणु होते हैं उनकी जो साधारण आकृति होती है वो छड़ रूपी होती है, यानी कि बेसिली। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, छड़ रूपी। अगला जो प्रश्न है, जो जीवाणु आकार में सबसे छोटे होते हैं कहलाते हैं। तो दोस्तों जो जीवाणु आकार में सबसे छोटे होते हैं उनको कोकी या फिर गोलाणु कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, एक गोल जीवाणु कहलाता है। तो दोस्तों जो एक गोल जीवाणु होता है वो कोकस कहलाता है। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। जो एक गोल जीवाणु होता है वो कोकिस कहलाता है। और दोस्तों अगला जो प्रश्न है, जो सर्पिल एक सर्पिल जीवाणु को कहते हैं आपने बताना है। तो दोस्तों जो एक सर्पिल जीवाणु होता है उसको स्पाइरिलम कहा जाता है। इधर ऑप्शन कट गया है, बता देता हूँ, इसको स्पाइरिलम कहा जाता है, आपने याद रखना है। एक सर्पिल जीवाणु को स्पाइरिलम कहा जाता है, ऑप्शन डी में इसका सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? तो दोस्तों जो वास्तविक केंद्रक होता है वो जीवाणु में अनुपस्थित होता है। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। वास्तविक केंद्र जो है वो जीवाणु में अनुपस्थित होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक संख्या में पाए जाते हैं? तो दोस्तों जो इन ऑप्शन में दिए हुए हैं शैवाल, कवक, जीवाणु और कीट में जो जीवाणु है वो सर्वाधिक संख्या में पाए जाते हैं। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, जीवाणु। अगला प्रश्न है, बैक्टीरिया में पाया जाने वाला प्रकाश संश्लेषी आशय कहलाता है। तो दोस्तों जो बैक्टीरिया होते हैं उनमें जो प्रकाश संश्लेषी संश्लेषी आशय होता है वो वर्णकी लवक कहलाता है। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, वर्णकी लवक। अगला प्रश्न है, पाश्चर प्रसिद्ध है। तो दोस्तों जो पाश्चर है वह रोगों की जर्म थ्योरी के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, जो पाश्चर है वो रोगों की जर्म थ्योरी के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, निम्न में से सबसे छोटा जीव कौन सा है? तो दोस्तों इनमें जो सबसे छोटा जीव होता है वो होता है माइकोप्लाज्मा। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, माइकोप्लाज्मा जो है वो सबसे छोटा जीव है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching, God bless you all.